वहीं हफ्ते के दूसरे कारोबारी दिन यानी आज ग्यारह जून को सेंसेक्स करीब सौ अंक गिरकर छिहत्तर हजार तीन सौ नब्बे के स्तर पर पहुंच गया है। निफ्टी में भी करीब बीस अंकों की गिरावट है। यह तेईस हजार दो सौ तीस के स्तर पर कारोबार कर रहा है। वहीं आज के कारोबार में सबसे ज्यादा तेजी रियल्टी सेक्टर में है। वहीं एन एस ई के रियल्टी सेक्टर में सबसे ज्यादा शून्य दशमलव नौ शून्य प्रतिशत की तेजी है। वहीं ऑयल एंड गैस इंडेक्स भी शून्य दशमलव छह चार प्रतिशत चढ़ा है। वहीं ऑटो, फार्मा और पी एस यू बैंक index मामूली तेजी के साथ कारोबार कर रहे हैं। वहीं सेंसेक्स के तीस शेयरों में से अठारह में तेजी और बारह में गिरावट देखने को मिल रही है।